गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैंने ये वीडियो बनाई है जो बेसिकली क्लास फोर्थ और फिफ्थ के स्टूडेंट्स की है और जिस चैप्टर से मैंने ये टॉपिक लिया है वो है इंडिया इन द वर्ल्ड हम इंडिया के बारे में देखेंगे। इंडिया के कौन कौन से पड़ोसी देश हैं और इंडिया भारत किन सागर से घिरा हुआ है। अब आप देखिए, इंडिया तीन साइड से सागर से, समुद्र से घिरा हुआ है। इसीलिए हम इसे पेनिनसुलर इंडिया भी कहते हैं। इंडिया एक पेनिनसुला है क्योंकि ये तीन साइड से समुद्र से या पानी से घिरा हुआ है। इधर देखेंगे हम ईस्ट में, पूरब में बे ऑफ़ बंगाल बंगाल की खाड़ी है सागर। साउथ में, दक्षिण में इंडियन ओशन, हिंद महासागर है। और वेस्ट में, पश्चिम में अरेबियन सी है। जब हम पड़ोसी देशों के बारे में देखेंगे तो ईस्ट में, पूर्व में पड़ोसी देश जो हैं, जिनकी सीमाएँ हमारे भारत से लग रही हैं, वो है म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान। इन्हें पड़ोसी देश इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इनकी सीमाएँ हमारे भारत देश से लगती हैं। हम नॉर्थ में जाएँगे तो देखेंगे चाइना, तिब्बत और नेपाल, ये हमारे पड़ोसी देश हैं। हम वेस्ट में आएँगे, पश्चिम में आएँगे तो देखिए पाकिस्तान की कितनी बड़ी सीमा हमारे भारत से लगती है। इधर अफ़गानिस्तान भी हमारा पड़ोसी देश है क्योंकि इसकी थोड़ी सी सीमा हमारे भारत से लगती है। हम साउथ में आएँगे, दक्षिण में आएँगे तो देखेंगे छोटा सा द्वीप है एक, श्रीलंका, जो हमारा पड़ोसी देश है, ठीक है। ये हिंद महासागर में पड़ता है, इंडियन ओशन में। अब हम देखेंगे कि कुछ ये द्वीप हैं जो बे ऑफ़ बंगाल में हैं और अरेबियन सी में हैं। बे ऑफ़ बंगाल में अंडमान और निकोबार आइलैंड्स और अरेबियन सी में लक्षद्वीप आइलैंड, ये भी हमारे भारत का ही हिस्सा है। तो देखिए, तीन सागर हैं जिससे हमारा भारत घिरा हुआ है, Arabian Sea, Indian Ocean, Bay of Bengal. और जो पड़ोसी हमारे देश हैं वो है म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, तिब्बत, चाइना, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और श्रीलंका।